नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे अपने YouTube channel PCMB digital Gurukul classes पर। बच्चों, मैं उम्मीद करता हूं कि आपको अभी तक हमारे द्वारा दी गई सारी जानकारियों से बहुत सारा फ़ायदा हो रहा होगा। आज हम गुजरात और मध्य प्रदेश की आयुष काउंसलिंग के रिगार्डिंग आपको इन्फॉर्मेशन दे चुके हैं, उनकी कट ऑफ्स बता चुके हैं। अब कुछ ऐसे भी स्टेट्स हैं जिन्होंने अब तक रजिस्ट्रेशंस शुरू नहीं किए थे आयुष काउंसलिंग के लिए, उनमें से एक उत्तराखंड है, उसके रजिस्ट्रेशन शेड्यूल, काउंसलिंग शेड्यूल में आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं। तो देखिए, उत्तराखंड की जो रजिस्ट्रेशन शेड्यूल है बेटा, वो U A C dot in पर आ गई है और अब हम इसको पढ़ते हैं। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है दोस्तों, तो ज़रूर जल्द से जल्द चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Only registered candidates will be allowed to participate in various rounds of counselling. तो पहली इंपॉर्टेंट बात क्या है कि आपको क्या करना है बेटा, रजिस्ट्रेशन ज़रूर करना है। For registration fees see the point number five of the information brochure. नीचे पॉइंट नंबर फाइव है, मैं आपको ज़रूर दिखा दूंगा वीडियो खत्म होने से पहले ये पॉइंट कि क्या फीस कैसे पे करनी है। फर्स्ट राउंड ऑफ काउंसलिंग जो होगी बेटा वो ट्वेंटी यानी कि परसों से शुरू हुई है और ट्वेंटी सेवन जनवरी तक ये चलेगी। Display of merit list on website, website के ऊपर जो मेरिट लिस्ट होगी बेटा वो ट्वेंटी नाइन्थ जनवरी को आएगी। उत्तराखंड का रिजल्ट यानी कि ट्वेंटी नाइन जनवरी को शाम को पाँच बजे रिलीज़ किया जाएगा। चॉइस फिलिंग बाय कैंडिडेट्स, आप लोगों को मेरिट लिस्ट आने के बाद जो है अपनी चॉइस फिल करनी है। आपको जिस हिसाब से लगे मुझे पर्टिकुलर कॉलेज मिल सकता है तो आप इकतीस थर्टी फर्स्ट तारीख तक आप कॉलेज फिल कर सकते हैं, दो दिन थर्टीन थर्टी वन। तीन तारीख को रिजल्ट जो है वो डिक्लेयर किया जाएगा पाँच बजे। Last date of joining the allotted college, जो भी कॉलेज आपको मिला होगा उसको ज्वाइन करने की जो आखिरी तारीख होगी वो छः फरवरी होगी। पाँच बजे छः फरवरी शाम तक आपको किसी भी हाल में दो हज़ार इक्कीस में कॉलेज ज्वाइन कर लेना है। तो ये तो बात हुई फर्स्ट राउंड काउंसलिंग की जो कि बीस जनवरी से स्टार्ट होकर छः फरवरी तक है। अगर आपको कोई इसमें डाउट हो तो ज़रूर पूछ सकते हैं। अब देखिए सेकंड राउंड काउंसलिंग के जो डेट्स हैं, जो टेंटेटिव डेट्स हैं, देखिए तो कंफर्म डेट्स हैं ऊपर वाली, तो ये टेंटेटिव है। टेंटेटिव मतलब थोड़ा बहुत चेंज इनमें हो सकता है अगर फर्स्ट राउंड के रिजल्ट में डिले होता है तो। सिक्स को रिजल्ट आएगा और लास्ट डेट है ज्वाइनिंग की, तो सेवन तारीख से, सेवन्थ ऑफ फरवरी से आपके पास अलाउड होगा आपको फॉरेस्ट रजिस्ट्रेशन करना और फीस सबमिशन भी कर सकते हैं, इंक्लूडिंग सीट अपग्रेडेशन के लिए अप्लाई करना। सार मान लीजिए किसी बच्चे ने छः तारीख को कॉलेज में एडमिशन लिया है और वो चाहता है उसकी सीट अपग्रेड हो, तो उसके लिए भी ये प्रोसेस बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा for second round of counselling. तो देखिए सात फरवरी से लेकर दस फरवरी तक की इंफॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करानी होगी। Display of merit list on website, website के ऊपर जो मेरिट लिस्ट आएगी वो ट्वेल्थ ऑफ जनवरी को, फरवरी को आएगी पाँच बजे।
फिर दो दिन जैसे फर्स्ट काउंसलिंग में थे ऐसे ही दो दिन टू डेज आपको थर्टीन से फोर्टीन तक यहाँ पर अप्लाई करने का टाइम दिया जाएगा। चॉइस फिलिंग और फाइनल प्रिंट आउट अपना निकाल के रख लीजिएगा क्योंकि एडमिशन के टाइम पे वो काम आएगा। डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट सेवनटीन्थ को होगा। ऊपर थर्ड को हुआ था तो तीन दिन मिले थे, यहाँ पर भी आपको एग्जैक्ट तीन दिन बीस तारीख तक आपको एडमिशन जरूर ले लेना है कॉलेज में। तो फर्स्ट काउंसलिंग ट्वेंटी से शुरू होकर और सिक्स फैब तक जाएगी, twenty January to six Feb. Second counselling seventh of February से शुरू होकर ट्वेंटी फरवरी तक जाएगी। तो करीब करीब दोनों ही काउंसलिंग्स जो हैं, पहले वाली काउंसलिंग सोलह सत्रह दिन की है तो दूसरी काउंसलिंग तेरह दिन में निपट जाएगी। इसके बाद बेटा मॉपअप राउंड की जो टेंटेटिव डेट्स दी गई हैं वो दी गई हैं कि अगर बीस को आपका सपोजिंगली ये मान लिया जाए कि आपने कॉलेज ले लिया है, अब अपग्रेडेशन का ऑप्शन आपके पास नहीं रहेगा, जो सीट है वो फाइनल है। आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन और फ्रेश रजिस्ट्रेशन यानी कि उत्तराखंड के अंदर फ्रेश रजिस्ट्रेशन आपको अलाउड रहेंगे और फीस सबमिशन जो है 21 टू 23 के बीच में करा देनी है। मेरिट लिस्ट उसके just next day twenty fourth of February को रिलीज कर दी जाएगी। 26 तक आपको किसी भी हालात में जाकर रिपोर्ट कर देना है। फिजिकल रिपोर्टिंग जो है वो होगी और अलॉटमेंट ऑफ सीट्स होंगी, यानी कि जो मॉपअप राउंड होगा वो कैसा होगा बेटा, ऑफलाइन होगा। रजिस्ट्रेशंस ऑनलाइन होंगी बट राउंड ऑफलाइन होगा। 27 तक आपको कॉलेज किसी भी हाल में ज्वाइन कर लेना है। Reserves the right to modify the above counselling schedule, ये जैसे टेंटेटिव डेट है इससे पता ही चल रहा है कि अगर वो चाहें तो हमारे इस शेड्यूल को चेंज कर सकते हैं कभी भी। तो बेसिकली हम कह सकते हैं कि 20 जनवरी से शुरू होकर एक बहुत ही लंबी काउंसलिंग प्रोसीजर है जो ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ फरवरी तक ये चलेगी। अब देखो बेटा, जैसा मैंने ऊपर ही बताया था कि रजिस्ट्रेशन के लिए पॉइंट नंबर फाइव मैं आपको बता ही दूंगा। तो देखिए रजिस्ट्रेशन के लिए पॉइंट नंबर फाइव क्या है कि ऑनलाइन काउंसलिंग में वन टाइम रजिस्ट्रेशन फी टू थाउजेंड की होगी राउंड वन के लिए और राउंड टू के लिए, फॉर ऑल द कैटेगरीज, सभी कैटेगरीज के लिए। लेकिन जो फ्रेश रजिस्ट्रेशंस करेंगे, but registration fee for fresh registration round two is rupees two thousand. In mop up round already registered candidates को फीस नहीं देनी होगी, और सॉरी फीस देनी होगी कितनी, वन थाउजेंड की, ठीक है। और फ्रेश रजिस्ट्रेशन जो होगा, न्यू कैंडिडेट जो होगा उसको टू थाउजेंड पे करना है। तो यानी कि राउंड वन और राउंड टू के दो बार आपको दो दो हज़ार फीस सभी बच्चों को पे करनी ही है। और मॉपअप राउंड तक अगर आप, अगर आप जाते हैं तो वहां पर आपको ऑलरेडी रजिस्टर्ड कैंडिडेट को वन थाउजेंड और बाकी लोगों को टू थाउजेंड की फी पे करनी है। काउंसलिंग के दौरान जो आप रजिस्ट्रेशन फी दे रहे हैं वो रिफंड नहीं होगी, ना ही वो आगे फॉरवर्ड की जाएगी। अगर एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाती है कि कोई डॉक्यूमेंट आपका पूरा नहीं मिलता है सेंट्रल आयुष काउंसलिंग को, तो भी आप एलिजिबल ही माने जाएंगे। तो कैंडिडेट से रिक्वेस्ट है कि वो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ज़रूर देख लें before applying. Only eligible candidates will be considered for counselling.
For all the rounds registration fee जो है वो ऑनलाइन ही पे करनी है आपको, through net banking, credit card और डेबिट कार्ड, चेक या ड्राफ्ट एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पर भी हम जल्द ही एक वीडियो आपके लिए ज़रूर लेकर आएंगे दोस्तों। उम्मीद करता हूं आपको ये इन्फॉर्मेशन समझ आई होगी और पसंद भी आई होगी। धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। चैनल को सब्सक्राइब करें for all the latest updates from all over the country और हमें सपोर्ट करें। वीडियोस को लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।